Hello everyone, welcome to Quantsapp. मेरा नाम धर्मेंद्र है। आज मैं ये वीडियो लाया हूँ स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए जो किसी पर्टिकुलर stock में एक लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं, मतलब किसी पर्टिकुलर stock को वो बाय करके काफ़ी दिनों तक होल्ड करना चाहते हैं, ठीक है। लेट्स जैसे वो हो सकता है तीन महीना, चार महीना या फिर आप देखो छः महीने के लिए भी होल्ड करना चाहते हैं, तो ये सेशन उनके लिए, ठीक है। सो, बहुत से लोगों का सवाल होता है कि ये जो पर्टिकुलर stock है हम इसको कब बाय करें, ठीक है। जैसे कि हर जगह आपने एक डायलॉग सुना होगा कि right time is right now, ठीक है, कि मतलब अभी जो समय चल रहा है वही सही है, यहाँ पर आप किसी पर्टिकुलर stock को बाय कर लो। लेकिन क्या ये हमेशा इसी तरीके का सही होता है? ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। किसी भी पर्टिकुलर stock में मुझे इन्वेस्ट करने से पहले, उसमें बाय करने से पहले, भले मैं उसको एक या दो महीने के लिए बाय कर रहा हूँ, तो मुझे ये मालूम होना चाहिए कि ये फिलहाल मतलब अंडर वैल्यूड है कि ओवर वैल्यूड है, ठीक है। क्योंकि देखिए अगर stock ऑलरेडी ओवर वैल्यूड है, मतलब एक बबल हो गया, हो चुका है, तो अगर वहाँ से आप सोचोगे कि अगर नीचे गिरेगा तो बहुत ज़्यादा नीचे गिरता है। आपने बहुत सारे स्टॉक्स में देखा होगा कि वो काफ़ी ओवर वैल्यूड हो जाता है, तो ओवर वैल्यूड के बाद उसमें कुछ खास मोमेंटम ऊपर की ओर नहीं आता है, फिर उसके बाद जब वो नीचे गिरना शुरू होता है तो बहुत तगड़े तरीके से वो नीचे गिरता है, ठीक है। तो हम इसी तरीके से जानेंगे कि कोई भी पर्टिकुलर stock की ओवर वैल्यूड या अंडर वैल्यूड है, जिसको बाय करने के पहले हम ये तराशेंगे कि ओवर वैल्यूड है कि अंडर वैल्यूड है, वो कैसे पता करें, ठीक है। अभी सिर्फ हम यही नहीं चेक करेंगे कि वो ओवर वैल्यूड है कि अंडर वैल्यूड है, हम कुछ अदर पॉइंटर्स भी सेलेक्ट करेंगे, कुछ और भी बातें जानेंगे जो मुझे इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर कंसेप्ट के साथ मुझे और भी जोड़ना रहेगा, ठीक है। अगर मैं किसी पर्टिकुलर stock का अगर वैल्यूएशन में चेक कर रहा हूँ, ठीक है, उसके साथ मैं कुछ और भी फैक्ट्स अगर जोड़ूं तो मेरे लिए काफ़ी अच्छा स्ट्रैटेजी बन सकता है और मैं, जो मेरे stock की वैल्यू जब बढ़ेगी तो काफ़ी अच्छा मुझे रिटर्न मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ P E ratio के बारे में, ठीक है, कि एक P E ratio को कैसे मैं एनालाइज करके एक stock का वैल्यूएशन पता कर सकता हूँ ताकि मैं उसे एक राइट प्राइस पे खरीद सकूँ, ठीक है। किसी पर्टिकुलर stock को राइट प्राइस पे खरीदना बहुत इंपॉर्टेंट होता है ताकि आगे जाके एक आप, आपको अच्छा रिटर्न मिल सके, ठीक है। तो इसलिए मैंने इस सेशन का नाम दिया गया unlocking the PE ratio which is essential insight for every investor, ठीक है। तो P E ratio के बारे में जानेंगे कि किस तरीके से इसकी प्राइसिंग होती है और इसके साथ साथ मुझे क्या-क्या देखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं कि P E ratio होता क्या है, ठीक है। P E ratio मतलब price to earnings ratio, ठीक है। एक बहुत ही क्रूशियल मैट्रिक्स है जो इन्वेस्टर्स को हेल्प करता है, ठीक है। ये कंपनी की वैल्यूएशन पता करता है जो उसका करंट share price है उसके मुकाबले, ठीक है।
क्योंकि करंट share price कुछ भी हो सकता है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा लोगों ने बिल्टअप कर रखा है तो बहुत ही ऊपर हो सकता है, ठीक है। तो हमें एक करंट वैल्यूज की पता होनी चाहिए अगर मैं उसको तीन चार महीने के लिए होल्ड करना चाहता हूं, ठीक है। तो यहां पर देखिए मैं उसकी वैल्यूएशन पता करूंगा, ठीक है, और इसकी जो वैल्यूएशन कंपेयर कैसे करते हैं, current share price to earning per share EPS, ठीक है, कि एक पर शेयर में मेरा अर्निंग कितना हो रहा है, जो कि डिविडेंड जो भी इसमें काउंट होता है, ठीक है। तो यहां पर मैं देखूंगा कि understanding PE ratio can guide investment decisions, ठीक है। तो EPS को मुझे पता करना है और करंट share price को पता करना है, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल रेशियो है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रेशियो है और इसके साथ साथ मैं और भी कौन सी चीजें जोड़ूंगा हम वो भी देखते हैं, ठीक है। तो यहां पर P/E ratio हमने देख लिया कि P/E ratio क्या होता है, ठीक है। अभी P/E ratio को समझिए, हम क्या करते हैं, जो करंट share price है उसको डिवाइड करते हैं अर्निंग पर शेयर। जैसे मान, मान लीजिए कि अदानी एंटरप्राइज है, करंट share price उसका चल रहा है इकतीस सौ रुपए, ठीक है, इकतीस सौ बत्तीस सौ रुपए। अभी उसका जो EPS होगा, ठीक है, जो कैलकुलेट करने के बाद आता है, तो अगर हम उससे डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो हमारा आता है P/E ratio. तो अगर P/E ratio बहुत ज्यादा है तो stock इंडिकेट कर रहा है कि ओवर वैल्यूड है, ठीक है, क्योंकि करंट प्राइस हम ऊपर रख रहे हैं, EPS नीचे रख रहे हैं। अगर ऊपर जो डिनोमिनेटर, ऊपर जो न्यूमरेटर है उसका वैल्यू बहुत ज्यादा है तो ऑब्वियसली आपका P/E ratio ज्यादा आएगा। तो P/E ratio आपका वन आ रहा है, टू आ रहा है, या उससे बहुत ज्यादा आ रहा है, ठीक है। जो भी उसकी P/E ratio की वैल्यू आ रही है, ये वन टू नहीं होता है, उससे बहुत ज्यादा होता है, किसी के ट्वेंटी ऐसा समथिंग भी P/E ratio का आता है, ठीक है। तो कोई भी, कोई भी P/E ratio अगर आ रहा है, अगर इंडिकेट कर रहा है कि बहुत ज्यादा है, ठीक है, तो वहां पर मैं ये कहूंगा कि P/E ratio की वजह से हम उसमें बाय नहीं करेंगे, मतलब क्योंकि वो stock काफी ज्यादा ओवर वैल्यूड है, ठीक है। तो यहाँ पर मैट्रिक्स क्या करता है, एक स्नैपशॉट बताता है कि कंपनी का market valuation क्या है, ठीक है, कि करंट EPS उसका कितना चल रहा है और उसका करंट प्राइस कितना चल रहा है, ठीक है। तो क्या ये, अ, जो P/E ratio है इसके साथ साथ मुझे और क्या जोड़ना है, ठीक है। तो प्राइमरीली दो टाइप का P/E ratio होता है, एक होता है ट्रेलिंग और एक होता है फॉरवर्ड, ठीक है। ट्रेलिंग क्या होता है, जो पास्ट अर्निंग देखता है कि पास्ट अर्निंग उसकी क्या क्या हुई है, ठीक है, पास्ट अर्निंग मैं उसको चेक करता हूं, ठीक है। और जो फॉरवर्ड P/E रहता है वो प्रोजेक्टेड अर्निंग्स देखता है कि आने वाला उसका रेवेन्यू कितना जनरेट हो सकता है, ठीक है। तो ये मुझे वहां पर चेक करना पड़ता है। कई बार आप देखो कि P/E ratio बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, तो उसमें वो लोग क्या करते हैं कि थोड़ा कंफ्यूजन होता है कि मुझे, मैंने पास्ट अर्निंग देखी है कि प्रोजेक्टेड अर्निंग देखी है, ठीक है, तो वो चीज मुझे चेक करना होता है। तो ये चीज हमें क्या है, कंपनी का परफॉर्मेंस बताता है और फ्यूचर पोटेंशियल दोनों हमें बताता है, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं लिमिटेशंस क्या है, ठीक है। जैसे मैंने आपको कहा कि इसके साथ मैं कुछ और भी चीजें जोड़ूंगा, तो यहां पर देखो एक वैल्यूएबल टूल तो है, लेकिन इसका लिमिटेशन भी है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर डेट लेवल नहीं आ रहा है, ठीक है, क्योंकि कंपनी का कुछ डेट लेवल भी होता है कि कंपनी से कितना बोरो किया हुआ है। अभी कंपनी की बोरोइंग्स पता करना, भले वो बैंक का लोन हो, प्रेफरेंस शेयर्स हो, ठीक है, या कमर्शियल बॉन्ड्स हो, जो भी हो, उनकी बोरोइंग मुझे पता करनी है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि कंपनी का जो डेट रेशियो है वो निकालना रहेगा कि डेट टू इक्विटी रेशियो कितना है, ठीक है। तो P/E ratio अगर आप पता कर रहे हो तो डेट टू इक्विटी रेशियो भी पता कीजिए, तो आपको डेट लेवल मालूम पड़ जाएगा। इसके वजह से आप क्या निकाल पाओगे कि कंपनी की सॉल्वेंसी क्या है, ठीक है। तो कंपनी की सॉल्वेंसी की मतलब कंपनी का जो ऑब्लिगेशन है कि मतलब कंपनी कितना लोन जो ली है, जो पे कर सकने की उसकी क्षमता कितनी है, वो पता चलता है। तो अगर उसकी क्षमता बहुत अच्छी है, ठीक है, तो जो प्रोजेक्टेड अर्निंग है आप अगर उससे माइनस प्लस करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि प्रोजेक्टेड अर्निंग एक्चुअली कितना हो सकता है, ठीक है। उसमें हम वर्स्ट सिनेरियो वर्स्ट सिनेरियो को हम कंसिडर करेंगे। तो अगर वो सिनेरियो हमें अच्छा लगेगा तो मतलब कंपनी की जो वैल्यूएशन है वो बराबर है, P/E ratio भी ठीक चल रहा है, तो आप उसको बाय कर सकते हो अगर वो आपके सिस्टम में आया है, जो भी आपने अगर उसको फंडामेंटल एनालिसिस किया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, उसका डेट लेवल चेक कर सकता हूँ, market कंडीशन तो मुझे देखना ही है, और industry डिफरेंसेस देखना है, ठीक है। कंपटीशंस होते हैं, industry डिफरेंसेस भी होते हैं। हम सबको पता है कि कुछ सेक्टर्स साइकिल वाइज परफॉर्मेंस करते हैं, तो साइकिल भी देखना बहुत जरूरी है। तो industry डिफरेंस देखिए कि बाकी के मुकाबले की परफॉर्मेंस कैसा है, industry कैसा परफॉर्म कर रही है और वो पर्टिकुलर कंपनी भी कैसा परफॉर्म कर रही है, क्योंकि हो सकता है कि बाकी जो कंपनीज है उन्होंने कुछ चेंजेस लाया होगा, ठीक है, जिसकी वजह से उनका परफॉर्मेंस अच्छा है, ये कंपनी ने चेंजेस नहीं लाया, ठीक है, जिसकी वजह से ये अंडर परफॉर्मेंस कर रही है। तो मुझे यहाँ पर क्या देखना पड़ेगा, industry डिफरेंस देखना पड़ेगा, डेट लेवल देखना पड़ेगा और market कंडीशन। तो जब भी आप P/E ratio को कैलकुलेट करते हो, डेट टू इक्विटी रेशियो भी इसमें कंसिडर कीजिए, ठीक है। तो इससे वैल्यूएशन तो आपको मालूम पड़ेगी, लेकिन ये सारे फैक्टर्स को जोड़ के आपका जो एक्यूरेसी है वो आगे बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे इस ये सारे मैट्रिक्स को भी जोड़ना पड़ता है, जिसकी वजह से किसी कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ के बारे में मुझे अंदाजा लग जाएगा, ठीक है। अभी आता है आपका कंपैरेटिव एनालिसिस। तो हम लोग क्या करते हैं कि P/E ratio का हमेशा जो भी आ, किसी भी कंपनीज का सेम industry के साथ ही हम उसको कंबाइन करते हैं, ठीक है। तो इस इसके वजह से इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी हमें पता चलती है और इसी कंटेक्स्ट को हम यूज करते हैं ताकि पूरे नंबर वाइज, ठीक है, मतलब जो डेटा हमें मिल रहा है, ठीक है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन जो होता है उसके हिसाब से एक एक्यूरेसी बढ़ती है, जिसकी वजह से मैं इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ, ठीक है।
सो, अभी इसमें देखेंगे कि P E ratio कंक्लूजन ये निकलता है कि P E ratio एक एसेंशियल टूल है इन्वेस्टर्स के लिए, जो कि इनसाइट्स बताता है कंपनीज की वैल्यूएशन, उसका लिमिटेशन बताता है, उसके एप्लीकेशन बताता है, इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजीज बताता है। ऑलवेज आप कंसिडर कीजिए कि बिगर पिक्चर, ठीक है, multiple मैट्रिक्स को इन्फॉर्म्ड डिसीजन के तौर पे यूज कीजिए, ठीक है। तो जैसे कि काफी लोगों को डाउट्स रहता है कि P E ratio को क्या मैं अकेले ले सकता हूँ, या P E ratio जो उसकी वैल्यू आ रही है क्या मैं डायरेक्टली उसको लेकर मैं स्टार्ट कर सकता हूँ, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। P E ratio के साथ आप multiple मैट्रिक्स को भी उसके साथ जोड़िए ताकि आप एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सको और जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पर देखिए आप जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो वो एक मतलब एक हफ्ते या दस दिन के लिए इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो, आप थोड़ा लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। क्योंकि आपने कुछ स्टडी की है, आप कुछ स्टडी करना चाहते हो कि कोई कंपनी साल भर में आप देखते हो कि वो बीस तीस परसेंट पचास परसेंट भी रिटर्न देती है, तो कई लोग क्या करते हैं कि बहुत अच्छा डाइवर्सिफिकेशन करके पैसा इन्वेस्ट करते हैं, तो लेकिन वो भूल जाते हैं कि अगर मैं सिर्फ डाइवर्सिफाई करना ही सिर्फ रिस्क मैनेजमेंट नहीं होता है, रिस्क मैनेजमेंट करने के लिए आपको कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ भी चेक करनी पड़ती है, ठीक है। तो ये एक टूल था जो फाइनेंशियल हेल्थ बहुत अच्छे से पता कर सकता है, ये एक टूल था जो आपको बताएगा कि कंपनी की करंट वैल्यूएशन क्या है। सो I hope ये सेशन आपको पसंद आया होगा P E ratio के बारे में। सो और भी ऐसे जानकारीपूर्ण वीडियो जाने के लिए Quantsapp से जुड़े रहिए। मैं आपका ट्रेनर धर्मेंद्र राजभर, आपका धन्यवाद।